नमस्कार स्वागत है आपका सरोकार में मैं हूँ अमृता राय और आज हम बात करेंगे इंसान के जीवन में विज्ञान की जरूरत की विज्ञान के सरोकार की विज्ञान के सरोकार इंसान के जीवन में जन्ब से लेकर रित्यू तक बने हुए हैं लेकिन आखिर क्या वज़य है कि हमारे युवाओं की दिल्चस्पी विज्ञान में दिन प्रति दिन घर्टी जा रही है तो आज चर्चा इसी विशे पर और इस चर्चा में शामिल होने के लिए हमारे साथ हैं कई खास महमान हमारे साथ हैं प्रोफिसर आर राजारमन, एमिरिट्स प्रोफिसर आफ फिजिक्स हैं, जे इनियू में हैं, आपका बहुत-बहुत स्वागत है राजारमन साथ, हमारे साथ निस्केर में वैग्यानिक गोहर रजा साथ हैं, रजा साथ आपका भी बहुत स्वागत है, हमारे सा अमिताप पांडे हैं अंतरिक्ष वैग्यानिक हैं खागोल शास्त्री भी इनको कह सकते हैं बहुत-बहुत स्वागत हैं अमिताप जी आपका और हमारे साथ हैं दिल्ली साइंस फोरम के सदस्य प्रबीर पूरकायस्त आप सभी का स्वागत है इस चर्चा को आगे बढ़ाएं उससे पहले आएए आपको दिखाते हैं विग्यान कॉंग्रेस में हाल के दिनों में क्या लक्ष तै किये गए हैं भारत सरकार की तरफ से नए विग्यान नीदी के लक्ष के तहट 2020 तक शिर्ष पांच वैग्यानिक राष्टों में शुमार करने का लक्ष रखा गया है भारत को समाच के हर वर्ग में वैग्यानिक रुजान पैदा करने का लक्ष है विग्यान के लिए प्रतिभाश आली चात्रों को प्रेरित करन नई विज्यान नीती के तहट इसके अलावा शोतकारे में निजी शेत्र की भागिदारी को बढ़ा कर भी इसे आगे ले जाने की तयारी है खेती और आम लोगों से जुड़े शोत को बढ़ावा देना भी एक प्रमुख बात कही गई है क्लाइमेट चेंज के खतरों से बचने के लिए ग्रीन टेकनालोजी को अपनाने की बात कही गई है और पांच साल में वैग्यानिकों की संख्या बढ़ा कर 66 फीसदी करना ये भी लक्ष तै किया गया है विदेशी वैग्यानिक संस्थानों के साथ शोध में भागिदारी बढ़ाना नए खोजो में वैग्यानिक और उद्यों की भागिदारी शोध के जरीए महिलाओं को आत्म निर्भर बनाने के उपाए और विग्यान के जरीए आर्थिक विकास को गति देना ये वो लक्ष हैं जो नई विग्यान नीती के तहट सरकार की तरफ से रखे गए हैं तो आज हम इनी सब मुद्दों पर बाचीत करेंगे लेकिन एक जो लक्ष रखा गया है कि पांच साल में वैग्यानिकों की संख्या बढ़ा कर 66 फीसदी करना है रजा साब आप इसे शिरुवात करना चाहूंगी ये जो लक्ष है वैग्यानिकों की संख्या बढ़ाना ये संख्या कैसे बढ़ेगी जब हम अपने देश में लोगों का रुजहान ही नहीं पैदा कर पा रहे हैं उस तरफ शात्रों का रुजहान ही नहीं पैदा कर पा रहे हैं तो वैग्यानिक बनेगा कौन ऐसा नहीं है कि हम रुजहान पैदा नहीं कर पा रहे हैं देश के अंदर ये बात सही है कि अब साइंस में आने वाले बच्चों को साइंस का जो रुजहान रहा है देश में उसका कामपिटिशन बाकी और चीजों से बढ़ गया है कॉमर्स में जादा बच्चे जा रहे हैं या मैनेजमेंट में जादा बच्चे जा रहे हैं ये ट्रेंज्स अरेस्ट करने के लिए बहुत सारी नीतियां अपना ही गई इस बीच में शायद उनके परणाम मिलना शुरू हो जाएंगे अगले 5-7 साल में लेकिन ये काफी नहीं है क्योंकि अगर हमें वैग्यानिकों के संख्या बढ़ानी है तो फिर सिर्फ एजुकेशन सिस्टम में उनको ला करके हम नहीं बढ़ा सकते हैं हमें ये देखना होगा कि उनका केरियर किस तरह से आगे वो उसको देखेंगे किस तरह से वो कॉंट्रिबूट करेंगे किस तरह का माहौल पैदा होगा बेहतर रिसर्च करने के लिए जो उन्हें अट्रैक्ट कर सके और कौन से इंस्टिटूशन हैं जिनको हम एक्स्पैंड करेंगे ताके उनकी खपत हो सके हसनाइन साहब आप तो एक उन्वरसिटी में वाइस शांसलर रहे हैं इसके अलावा बायो साइंस के शेत्र में आपने बहुत सारे काम की हैं आप उस प्रधानमंत्री के सलाकार परिशद में भी हैं जो नई विग्यान नीती के लक्षे ताय कर रहे हैं और देख रहे हैं कि आगे विग्यान को बढ़ावा कैसे देना है लेकिन हम देख रहे हैं कि हजारों कॉलेजेज, सैक्रों यूनिवरसिटीज और दरजिनों साइंस के जो रिसर्च सेंटर हैं उसके होने के बावजूद विग्यान उस तरह से तरक्की नहीं कर रहा है या उन शेत्रों में तरक्की नहीं कर रहा है जहां पर विग्यानिक पैदा किया जा सके सिर्फ कुछ सीमिच शेत्रों तक है जैसे कि बायो टेकनालोजी हो गया IT हो गया या Space Research हो गया इसमें तो थोड़ी बहुत प्रगती हो रही है लेकिन बाकी शेत्रों में जो चौम की विकास होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा है आपने बिल्कुल सही इसका विशलेशन किया है मैं इसके रूट कॉस मानता हूँ कि जो हम लोग ने ये नीती तैकी थी आज से कोई 20-25 साल पहले के साइन्स या विग्यान केवल रिसर्च संसानों में ही शोट संसानों में ही की जाए ये नीती मेरे हिसाब से उचित नहीं थी उसके वज़े से युनिएस्टी बिल्कुल डिवोर्स हो गई ही फॉम फंडिंग फॉम इंफरस्ट्रक्चर हमने उनको अलग कर दिया कि तुम्हारा काम है केवल पढ़ाओ आप देख लिजे टॉप युनिएस्टी इन दे वर्ल चाहे वह आप एमाइटी लीजे काल टेक लीजे स्टैनफर्ड लीजे हावर्ड लीजे जियमनी की उनिस्टी लीजे केमरिज लीजे वहां क्या होता है कि शोध और पढ़ाई साथ-साथ होती है हमने का कि शोध करने के लिए आप चले जा रिसरच इंस्टिशन में पढ़ाई आप युनिएस्टी इसमें करो यह सब से बड़ा जो उद्धेशिया होना चाहिए कि यह जो डिसपरेटी आ रहे है यूनिस्टी में और रिसर्च इंस्टिशन में वो बिज करना चाहिए जी आप रिसर्च इंस्टिशन और इनिवर्स्टी इस के बीच की जो गैप हैं उसको दूर करने की बात करें आप कि अच्छी जादा खुल रही है। फर्स अवाल मैं यह नहीं मानता हूं कि कम बच्चे रिसर्च में आ रहे हैं। कई लोग जो आजकल के रिसर्च इंस्टुट्स पगारे में हैं जो वाग्यानिक माने जाते हैं। वाग्यानिक नहीं है। अकलमंद है वो इसर्च में अच्छे कर सकते थे, उन जमानों में इन नहीं मिलती थी। आजकल मिलने लगी हैं तो अकलमंद लोग कई चीजों में जा रहे हैं। वो अच्छी बात है बुरी बात नहीं है। इन सब को साइंस में होनी है कि जरूरत नहीं है। हवेर हम साइंस में और लोगों को लाना चाहते हैं, तो उनको बाकी जगहों से लाना चाहिए। ना खाली अर्बन सेंटर से, छोटे-छोटे शहरों से, गाहों से, वहां जो अकलमंदी बैठी है, साइंटिफिक टैपर बैठी है, उसको हम टैप नहीं करें, धीरे-धीरे करने लगे हैं आजकल, महांदर सोइंग धोनी जो क्रिकेट खेल लिया हैं, छोटे शहर से, उसी तरह से आपको साइंस में भी छोटे-छोटे जगहों से लोगों को पकड़ना कीए। हो धीरे से शुरू हो रहा है, उसके बिना नहीं होगा। urban centre चीजज जो आते होऊ, intelligent होते हैं, ऐलोपन होते हैं, कई चीज़े कर सकते हैं – brief case हाथ में रखना जानते हैं, उसकू रखने हो कई चीज-चीज़-चीज़ा कर सकते में, यह लोग उतने साइटेस्ट हैं बीच बीच में एक दो जो डेडिकेटर हों बागी नहीं हैं मैं इनके बारे कोई बुरी चीज नहीं कहरा हूँ जब मैं कॉलेज में था वो 2000 साल के पहले के बात कर रहा हूँ उन जमाने में मेरे दोस्त हम लोग आएएस लिखना चाहते थे के जो आईएस में नहीं जा पाया उसको किसि नहीं कर रहे हैं आखिर कोई वेग्णिक बनने की कोशिश क्यों नहीं कर रहा है प्रभीर जिक साब देखिए दो चीज है इसमें सवाल है कि आपने पूछा क्यों IS करना चाहते हैं आज हर टेक्निकल डिपार्टमेंट सरकार की जू है उसके टॉप में IS बैठे हैं इंजिनिर्स नहीं बैठे हैं तो अब इंजिनिर्स कहते हैं अगर हमें टेक्नोलिजी में सबसे उपर जाना है पॉलिसी जहां पर डंडे हम सब को गुमा सकते हैं तो हमको तो IS बनना है और वो भी 40 साल में बन जाते हैं कि चीफ इंजिनिर्स बनके बोर्ड में पहुँचने में 55-60 साल हो जाता है तो यह हम डिस्परिटे खुद पैदा कर रहे है कि attractive कौम समाज किस चीज को देखता है attractive किस चीज को मानता है जो एक एक थियोरी कहे गई है कि आजकल papers ज़ादा important हो गए है people कम important रह गया है मैं इससे आगे जाना चाहता हूँ कि समाज किस चीज को किस निगा से देखती है उस हिसाब से लोग भी अपने आपको उस तरह से ढालते है बचे भी, students भी तो आज I.S. managers, industrialists, entrepreneurs पैसा बनाना यह अगर आपको मुख समाज की लक्ष है तो वहाँ पर सबसे बुद्धिमान लोग जाएंगे अगर आपका लक्ष यह है कि समाज के लिए, प्रगती के लिए हमें क्या करना है तो आप पैदा करेंगे दूसरे किसम के इंसान तो हमारे जो पूरा लक्ष समाज की इस वक्त जो रुजहान है उससे एक साइंस की और से हम और कहीं जा रहे हैं और राजरामन साब ने जो कहा ऑपर्चूरिटी जहां लोगों को ज्यादर लगता है वहाँ पर लोग जाएंगे तो यह एक मुख्य चीज है लेकिन एक बात और है और वो बात यह है कि रुजहान पैदा क्यों नहीं किया जा रहा है खगोल शास्त्री हैं आप यह बताए कि खगोल शास्त्र में इस बीच हमारे देश में कुछ प्रगती हुई है तमाम सेटिलाइस छोड़े गए है चान पर और मार्स पर जाने की तयारी की जा रही है और कुछ हद तक हमें लग रहा है कि हमने कुछ अचीव किया है लेकिन जितनी अचीवमेंट है उसको भी आगे बढ़ चड़ कर या दूसरों को प्रेरित करने तक ले जाने की क्यों नहीं सोच पैदा की जा रही है देखिए कहा सोगा हम जो अपना अंतरिक्षियान भेचते हैं चंद्रियान भेचते हैं उसके पहले उसका एक चोटा सा मोड़ बनाके बाला जी के चड़नों में जाके रखते हैं और यह काफी हास्यासपद ही नहीं यह काफी शर्मनाग है कि विज्ञान सिर्फ कोई टक्नोजी नहीं है कि हमको कुछे में अ अच फास्ट कार देती है बड़े अब मुबाइल देती है नए टाइप-का मुबाइल है जिसमें अफटस्य हो रा ए सोचने सो होना लगए यह विज्ञान का मकसद नहीं है विज्ञान का मकसद है है लोगों में वैग्यानिक चेतना पैदा करने वैग्यानिक रूझान पैदा करनना और जब यहींพ़ूलेंग् सिक्षा में हमारे विवहार में जड़ से गायगा है आपको दहां देता हूं इसके पहले में जिस संस्ता में काम कर रहा था वह ऐसे उनका काम है विग्यान का प्रसार करना और वहां के वैज्ञानिक सारे ग्रहों के अंगोंटिया पहन के चैनल पर एस्पलोडी से बहस करना आते हैं ती 여 hist35 मेरे में माला जबते हैं सइरफ नहीं अकूझ नहीं कर पैदा करने में क्यों और चाहा रही है क्या हमारा देश जादा धरुथ हो चुका है मैं ले जाओंगा जहांद पर प्रवीर जी ने छोड़ा था यह जो आप बता जिए कि क्यों बच्चे नहीं आ रहा है यह सही है लेकिन इसमें सुधाव आ रहा है इसमें परिवर्तन आ रहा है चेंजे आ रहा है यह सबसे बड़ी जो परिवर्तन के कैटलिस्त है इस निव प्रोग्राम स्टाटेड बेद डिएसटी इंसपायर इंसपायर बच्चों को शुरू से ही जिनमें रुझान है साइंस में आप विश्वास नहीं करेंगे हमारे पास on an average हफते में तीन या चार में लाता है बचों का मैं हर रहे की ज़ए जा जाकर बच्चों को समोड़ूद करता हूं वह कहते हैं मैं बनना चाहता हूं Dr. Klama मैं बनना चाहता हूं बड़े-बड़े वग्यानी का नाम आप को आप हमें बताई कैसे करना तो यह बड़ी अची बात हमें लगती है कि हुड़ा अपने बताई कि लोग जैसे पृझ प्रभी जी ने बताई कि लोग compare करते हैं कि वर कायर एण अडिशने देश्फ़ थाप लोग जैसे पावर कंप घड़ समय करते हैं रोग निधा पैसे और पावर कंप अगर गर at the end of his career as a bureaucrat can get so I think attraction हो रही है बन रही है तो लोगों में चेंज आ रहा है 1950 से पहले वाले हैं उसमें इंडिवीज्व लेवल पे प्रगती हुई लेकिं जो 1950 के बात के हैं वो इंस्ट्विशनल लेवल पे सरकारी फंड के ज़रिये की गई प्रगती है चाहें उसमें ग्रीन रिवलूशन और दूसरे रिवलूशन की बात करें या खगूल शास्र की ब आइम मेरा मानना यह यह कि यह कहना कि ऐसा नहीं हो रहा है यह उन्साइंटिफिक हो गा क्या हो बहुत सारी चीज से हो भी रही हैं लेकिन बहुत सारी चीज नहीं हो रही होंगे दूरिक चाहिए और बहाक्या उसमें काम करना शूरूकर और कुछ अचीव किया और हम एक लिवल पे दुनिया में पहुँच सके जहाँ अपना सिक्का उतना बड़ा सिक्का ना चला सके जितना और जगा चल रहा है लेकिन एक चोटे सिक्के के साथ हम वहां पहुँच गए जो देखने की बात है वो यह है कि इन दोनों चीजों को ब कि अगर मुल्क के अंदर अच्छी साइंस नहीं हो रही तो अच्छा साइंस कम्यूनिकेशन भी नहीं हो सकता है यानि जनता के बीच में जाकर के जागुरुपता आप नहीं पैदा कर सकते अगर अच्छी साइंस नहीं हो रही क्योंकि साइंस में अगर गर्व नहीं है तो किसलिए बच्चों को हम inspire कर पाएंगे यह inspire program में के करीब ला पाएंगे मैं यह समझ रहा हूं कि आज की date में inspire program को हम चला रहे हैं बहुत अच्छा program है लेकिन लगातार उसको देखते रहना कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमने दसमें क्लास में आठमें क्लास में नवें क्लास में तो inspire कर दिया बच्चे को लेकिन आगे चल कर को वो engineering में चला जाता है medical में चला जाता है I.S. कर लेता है या engineering करके भी वो I.S. कर लेता है तब फिर हमारे लिए कम से कम science के छेतर के लिए वो loss है इस सवाल के कुछ और पहलू है उस पर चर्चा करेंगे फिलहाल एक break के लिए रुकते हैं जल हाजिर होंगे आज हम बात कर रहें इनसान और विग्यान की और इनसान और विग्यान के बीच में एक बड़ी चीज है वो है वैग्यानिक चेतना की जिसका सवाल अमिताफ जी आपने उठाया और जो गौहर रिजा साहब ने ब्रेक से पहले कहा कि दरसल वैग्यानिक चेतना तो तब आएगी ना जब विग्यान के प्रति हम गौरव महसूस करेंगे और गौरव महसूस कराने की जिमेदारी भी तो वैग्यानिकों की है वहाँ पर क्या चूक हो रहे क्यों नहीं इसको और जादा आगे बढ़कर सोचा जा रहा है चेतना पैदा करने के लिए क्या किये जाने की जरूदत है जब भी विग्यान के हमारे अच्विमेंट की बात होती है कहता है वी डिस्कवर नथिंग तो जीरो की हमने खोज की जीरो के जो प्लेस वैली सिस्टम वह अदबुत खोज थी जिसने पुरा उसके बेना मॉडन सेंज शायद पॉसिबल नी था लेकिन बाद में क्या हुआ कहना बड़ा मुश्किल है कि जब यूरोप में रेनासा हो रहा था रिवाइबल हुआ ग्यान विग्यान का यहां प्रीशे जाने शुरू कर दी हमने अपने आपको समेट लिए अपने बंद कर लिया देश में कोई देश से कोई बाहर जाता था नौट का उसको प्राश्चित करना पड़ता था आजादी की लड़ाई के आंदून में जो हमारा एक राष्ट्रे जो मतलब एक आंदून था उसमें लोगों को प्रेद किया हमारे विग्यान होना भी शुरू हुआ हमारे सारा जो विग् चंद शिकर को भी उदेश आके मिला है यूएस में बिला है नोबल पाइस तो हमारा क्या यहां पर जाएंगे हम लोग अंतरिक्षान उडाएंगे ग्यार में दसवी तक आते आते अचानक क्या होता है कि उसका सारा फोकस वहां से शिफ्ट होके परसेंटेज की तरफ चलाय जो सकता है इस麼 प्रूशिल पीयाल में हम अपने वेग्यार को कि छत्या करते है अपने के छ। राकरों कि हत्या करते हैं और सारे वęt इंसान की हत्या कर देते हैं और एकम उसको एक अचिछी बना दे जो म拿 ड़ेजेंएंगे निषआ कहमाएं और हमारे राश्ट के लिए चा जिससे हम यूआ वर्क को प्रेडिट कर सकते हैं कि वह बैगानिक बने तो हमें दो चीज समझना पुढ़ेगा तो एक है कि इंस्टिटूशन आफ साइंस आज के तारीक पे जितना डेवलब कर चुका है उसमें खरचा प्लैन टीम वर्क के बिना अब अच्छा साइंस नहीं क कर सकते हैं और हमारा जो हैस्टेन साब ने जो कहा हमारा जो डिसर्च औरगनाइजेशन को अलग करके छोटे-छोटे कोट्रियों में हमने डाल दिया है उसके वजए से आज के जमाने में उस तरह से विज्ञान करना संबद लिए हिंग्स बोजान में पांच बिलियन डॉल जो हम उस तरह के जो व्यापक टीम्स बनने चाहिए जो टीम वर्क होनी चाहिए जो इंस्टूशन आफ साइंस की जो स्ट्रेंग्ट होनी चाहिए गोहर साब के कहने के बावजूद मैं मानता हूं कि उसमें काफी कमजोरिया है और हम आगे गये हैं इसमें कोई दो रह नही इससे नहीं मानता कि सिर्फ हम नाकल ही किये हैं हमने कुछ काम किये हैं औरिजिनल काम क्यों काम होता है बस थोड़ा आना चाहता हूं पर साथ-साथ यह भी मानना पड़ेगा जिस प्रगती दुनिया में हो रही है विज्ञान की उस रफतार हम पिक अप नहीं कर पर पूरे स्कूल सिस्टेम में बाइ रोट अगर आप पढ़ाएंगे इम्तिहान पास करने के लिए और परसेंटेज के लिए तो आप जिन्होंने जो कहा आप इन्कुजिटिव माइंड की हत्या कर रहे हैं और उससे बाइ रोट रिसर्च नहीं हो सकता उससे MSC तक जा सकते है इम्तिहान पास कर सकते हैं आईएस बन सकते हैं जीमैट पास कर सकते हैं पर आप विज्यान नहीं कर सकते हैं क्योंकि इन्कुजिटिव माइंड को आपने स्कूल भी ख़र्दम करने की पोशिश लेकिन आपने जो एक और महतुपुन बात कही कि ग्रुप अगर हमें सपोर् करना मुश्किल है क्या आपको लगता है कि इसमें ग्रुप का सपोर्ट जरूरी है सरकारी सिस्टम का सपोर्ट जरूरी है या फिर पुराना जो ढहरा था कि इंडिविज्यूल माइंड जो है अपनी तरफ से प्रयास करके भी आगे बढ़े कुछ बदलाओ उस समय से लेके अब तक आगे हैं अभी तो सबसे पार जैसे प्रवीन डॉक्टर प्रुकासा ने बताया मेजर चेंज हैस टेकन प्लेस इन साइंस टेक्नोलजी अगर चाहते हैं आगे मुचाही तक ले जाने के लिए मैं एक्जांपल देता हूं अभी रिसेंटली लास्ट ये का नोबेल लिए इन प्सवास ने होगा इनके साथ कोई चार सो लोग काम करते हैं इनके पास पूरी जो इंट्रस्ट्रक्चर है वो शायद हमारे लिबार्टरी इस गए अच्छर से कई गुना अकेले इनके पास कहना मतलब यह कि हमारे हमारे जो साइंस में अडलिज। बैलोजिकल सा जिसलिक काफी पौोध हैं लगी दिया एक टीमिर्क होता है और टीमिर्क इसाथ गळेट इसाथ कन्संट्रेटेड फोकस भी होता है इन्फास्ट्रेट्चर की एक्स्टे इंसम्डिट्र की हम्हा क्यारते लो चैडिसीको हमारे हैं, we are not focusing on a major theme and investing the kind of investment required for science and technology today. Today, S&T is more technology driven than it was in the case of in the period of Ramadan. तो मतलब ये आप कह रहे हैं कि access की कमी नहीं है, quality की भी शायद कमी नहीं है, लेकिन सवाल ये है कि relevance कैसे तै हो, target कैसे तै हो, target कैसे तै करके हमें इसको आगे बनाने की सब critical research funding. चोटा-चोटा कोज़ाइवोग कहता है. हम लोग vishwas करते हैं क sabem थैं माने की बड़े-बडे पाश्च किली आप देंगे तो बड़े बड़े प्रोजक्ट आगे नहीं तो उढ़े बड़े, दें तै यदि कुछ किरूंकित सक्सेस, दे लॉंग टर्म सक्सेस. यह इशू रिजॉल्व हो गया था सेकंड वर्ल्ड वार के बाद के अब स्मॉल साइंस नहीं हो सकती है, अब बिग साइंस होनी है, मैनहेटन प्राजेक्ट ने दुनिया को यह दिखा दिया था कि लाज फंडिंग सही साइंटिस्ट अपन एसेस भटनागर का उसमें बड़ा कॉंटिबूशन रहा, कि हम बिग साइंस करेंगे, लेकिन बिग साइंस में डिमोकरिटाइजेशन जो होना चाहिए था, जो साइंस के लिए एसेंशल है, जरूरी है, खुद स्ट्रक्चर का डिमोकरिटाइजेशन, लोगों के बीच में साइंटिस्स के बीच में एक दूसरे को क्रिटिसाइज करने की हिम्मत होना, इनवर्डली देखकर के एसेस करना के हमारी क्या स्ट्रेंट्स है, क्या विकनेसें, उनको किस तरह से हम पूरा कर सकते हैं, इस काम में मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में हम बहुत पीछे रह वो भी एक बड़ा एरिया था जिसे हम सीख सकते थे, उससे सीखने की कोशिश हमारे आन नहीं है, उसके बारे मैं कहूंगा असर्थी, लेकिन कई चीज़ें आपने डिसकस किया भी, एक दू चीज़ें के बारे में कुछ कहना चाहता हूं, एक तो ये नुबेल प्राइस की बात, हमारे देश में नुबेल प्राइस के ओपर ये जो पागल पना है, कि नुबेल प्राइस क्यों नहीं मिला, बहुत गल्त है ये, मैं आपको एक अनालिजी देता हूं, हमारे देश के लिए इतना जरूरी नहीं कि दो लोग ओलिपिक मेडल मिलें, लेके आएं, उनको करना चाहिए, उस से बेटा है कि कितने बच्चों को खाना मिल रहा है, अन्डरनिश बतने किते हैं, हेल्थ कितना अच्छा है, स्वास कितना अच्छा है, तैट इस मोर इंपॉर्टें देन कि हमको मेडल मिले ये, उसी तरह साइंस में भी, एक दो नोबेल पैसे हमारी साइ साइंस को उपर कराने के लिए ग्राउंड लेवल में उपर करना चाहिए, अच्छा, एक और चीत, मैं ये चीजे कह रहा हूं, पचास साल रिसर्च करने के बादाज भी कर रहा हूं, नैटीन सिक्टी तू में मैंने पी एच्टी ली थी पचास साल पहले, कब से आज तक कर जादा जरूरत है साइंस को आगे बढ़ाने की, बने रहेएगा आप सभी हमारे साथ एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं, फिर हाजिर होंगे इसी चर्चा के साथ तो हम वैज्ञानिक छेतना की भी बात कर रहे हैं और साइंस के प्रती घटे रुजहान की भी बात कर रहे हैं, प्रवीर पुरुज़ान की भी बात कर रहे हैं, पुरुज़ान साथ एक सवाल ये है कि साइंस किसलिए, क्या लैप्स और साइंटिस्ट के लिए ही हो या फिर जनता के लिए हो, जो सवाल राजार रमन साहब ने उठाया, कि हम अगर अपने बेसिक्स को नहीं ठीक करेंगे, हम अपनी जनता और गरीब जनता की भलाई के ल तो इसलिए अगर हम सोचे कि साइंस डिरेक्ली प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा, जो हर प्राइम मिनिस्टर इंडिया नैशनल साइंस कॉंगर्स पर जाके कहता है, मैं समझता हूँ गलत है, मनबहन सिंग ने जे कहा, और नहीं बात नहीं है, सब प्राइम मिनिस्टर इंस को दूर करना चाहिए, मान लीजिए इस चीज़ को कि कोई साइंटिस नहीं जानका पॉवर्टी कैसे दूर होगा, तो प्राइम मिनिस्टर का काम है, साइंटिस का काम है, साइंटिस का काम ये है, कि प्राइम मिनिस्टर का काम ये है, बताना, मुझे सस्ता पंप चाहिए, कि 200 तो सो रोपया में दो साल चले इस होर्स पावर बे इता पानी दे वो मेरा काम है। अब आप मुझे कहिए कि माई इंजिनियरिंग से पौवर्टी दूर करो तो मैं पॉलिटिस करना चाहिए। समाज पे दूसरी चीज करनी चाहिए तो मैं इंजिनियरिंग को किया। तो ये चीजे गलत सवाल पूपूछ रहे हैं हम बैगानिकों से टेक्नोलिजी से। सोशल नीड्स को ब्रेकडाउन करके टेक्नोलोजिकल प्रॉब्लम्स बनाने का काम पॉलिसी मेकर्स की है। उसको अच्छी तरह आगे ले जाना टेक्नोलोजिकल काम है और उससे नेचर से इस तरह के नेचर से आपकी जो बुन्यादी सवाल पैदा करना है वो साइंटिस का काम है उसको सौल करना है नेचर प्रॉब्लम्स वी डोन प्रॉब्लम्स इस समय हमारे देश में वो कौन सी बड़ी चुनौतियां हैं जहां पर साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट करके हम जनिता के सवालों को हल कर सकते हैं आपकी निजर में क्या वानती हैं इस अगिनलेफ़ साइंटिक एक्सपेरिमेंट का अंत एक जगह पर आकर खतम हो जाता है वहां से इट बिकम्स अप्लिकेश कर छोड़ देए ये यह दो इसकोनेक्त है बिवें ट ekonology और इंटज कर दिया हमारे इसको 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 द pokा एक्से मेरी च bok एक्र शाइन59 अगैन ऑन आख़ हमारे इसको पेडुश्तारइ में चाहे ओस्पेरिर में अलरह सबर्युट का है मॉत तक्सिंश्चने ke 시को है what we call a translational science इसमें हमारे देश में सबसे बड़ी कामिया है. We are very good in converting technologies into still refining them. लेकिन from starting material A to all the way to the implementation where we have a technology to offer उसमें समस्य है हमारे पास. disconnect जो है इसको इस सवाल तो यही है ना कि disconnect को दूर कैसे किया जाए गौहर साब क्या आपको लगता है दूर करने की क्या तरीके होंगे? प्राइम मिनिस्टर का जो बयान है opening remarks जो थे प्राइम मिनिस्टर की उसमें उन्होंने कहा था कि our policy will rest on three pillars science, technology and innovation मैं यह समझता हूँ कि हसनान साब ने बिल्कुल सही कहा कि इनके बीच में disjuncture है हम इनको तीन अलग-अलग pillars की तरह से देख रहे हैं यह नहीं देख रहे हैं कि जो science से आ रहा है वो technology में जाएगा और technology से यह एक दिवार है यह तीन अलग-अलग pillar शायद नहीं है मैं समझता हूँ और अगर हम इनको connect नहीं करते तो फिर समाज में जो हो रहा है वो वैसे होता रहेगा जैसा हो रहा है क्योंकि लोग आपका इंतजार नहीं करेंगे कि आप innovation कहीं सी SIR से या ISRO से लाकर कि उनको दें वो अपनी सिंदगी को इंपरूफ करते हैं वो दीरे-दीरे करते रहेंगे दूसरी बड़ी बात जो मैं कहना चाहता हूँ जो मुझे बार-बार लगती रही है वो यह कि हम कह तो यह रहे है कि हम scientific temper समाज में यह Indian Science Congress का यह mission है अगर आप website पे जाएं तो उनका mission बहुत ही simple 5-7 words में है mission यह है कि scientific temper वो फैलाएंगे इस country में scientific temper फैलाने के mission को इस बार reiterate किया गया है दूसरा point जो था आपने अभी जो policy में दिखाया है जो इसका बहुत welcome करना चाहिए हमें और यह लगतार चल रहा है पंडिजवालाल नहरू के जमाने से चल रहा है लेकिन अगर हम practice में देखें तो क्या हो रहा है हिंदोस्तान के अंदर पचासियों channel है जो religious है एक channel भी science की channel नहीं है दो बड़े बड़े premium institute हैं पहलाने के लिए एक nisqeer और एक विज्ञान बसार इन दोनों में हमने कितना विस्तार किया है इस बीच में कितना इनको modernize किया है कितना ये सोचा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मैं जो बात कह रहा हूँ यहां भी policy level के ओपर एक disjuncture हमको दिखाई देता है हमको ज़्यादा से ज़्यादा अगर हमारा commitment है यह जो commitment होना चाहिए क्योंकि मैं समझता हूँ कि हिंदोस्तान की identity जो हमने जिसकी बात अमिताब जी कर रहे थे हिंदोस्तान की जब identity हम बना रहे थे तो उसके अंदर एक essential component था scientific temper का component और यही difference है हमारे अंदर और हमारे पड़ोसी दोशों के बीच में कि हमने scientific temper के साथ engage किया है पिछले साथ साल में जैसा भी किया हूँ लेकि किया है यह साइंटिफिक टेंपर हमारे पूरे social structure में उस तरह से नहीं आपाया है और दूसरे दोशों में नहीं है वाले विग्यान की तरफ जाना चाहिए था उधर कदम क्यों नहीं बढ़ाए जो यह disconnect की बात हो रही है उस disconnect को दूर कैसे किया जाए सवाल यहां पर यह है विग्यानिक को को खेलने दो बच्चे से खेलते हैं कुदरत के साथ पपे पौदों के साथ पत्तियों के साथ पश्मों के साथ कुद्ते बिल्ली के साथ विग्यानिक जब तक कुदरत से खेलेगा नहीं कुदरत को enjoy नहीं करें कुदरत के जो नियम है कुदरत की खूबसूरती है उसे अंतर संबंदों को साइन्स आसे जो प्रफ़र सेथित में साइन्स नहीं होती से लिए जो रभीवहें, हम इसको इसको नविए अलग कर दिया उनिवर्स्टी से खळड़े डिग्री बाथने की दुकाने बना दिया समस्ट जो आके यदे रिजलिह का नापर समन रेखंगे 네 विग्यान फार्मूले नहीं है, विग्यान फार्मूले हमको एक तरीका देते हैं, कुद्र से इंट्रेक्ट करने हैं, मैथेमेटिकल मॉडल जो है, आपको बहुत बारिकी से और सची तस्वीर पेश करते हैं, लेकिन वो सफिशेंट नहीं है, हमको एक मौटे तौपित, लो H durable होते हैं, उन्यूरस्ट्ट्री में तो यहहाल है, हमनि एक्क्यूले नहीं होती है, वहाँ पर आप के मिस्ट्री में टैस्टूप थेंड़ने को बच्चे अप्सपERS, इक्सपरिमेंन करते हैं, क्मिस्ट्री के नहीं होते हैं, इंग्यों से किसां वाँ पर वयानिक मह सब्सक्राइब होते हैं उन्होंने कभी अपने मशीन को चलाना नहीं आते हैं मेरे प्रॉफिसर थे प्रॉफिसर अपना गहराद जो एस्ट्रॉइड के एक्सपर्ट थे उनका कहना है कि है कि इस्ट्यूट में देखने गए तो वहां पर उनसे पूछा कि आपका कैसे कुमें इस्ट्रॉट को बलाना पड़ें जो विग्यानिक अपने स्टूमेंट उसको समझते हैं तुछूसीं कU悌शिध के साथ काम करते हैं को कर सकते हैं उसको रिपेर法याफ्स कुआज कृतर की चीज이고 काॉण्टाम कारेगा माइकल फॉराडे allegory की उसका किंसी को इस्ता हम थे तो मेरा यह एक विग्यान को खिलने दो, नए प्रियूक करने दो, उसका इस्तिमाल बाद में बहुत निकराएंगे। मेरे एक चिंता ये भी है, कि अगर इस तरह की पढ़ाई जिसकी चिंता ये जता रहे हैं हमिताफ जी, अगर इस तरह की पढ़ाई ये उनिवस्टी और कॉलेजिज में होती रही और स्कूल लेवल पे तो और भी जादा बुरा हाल है, तो फिर आने वाली पीड़ी को विग्य जाए है, समान की बात भी होती है, हमारी खाली रिसर्च में हम लोगों को पहचानते हैं, उनको ये अवाड वाड देते हैं, एक और चीज आप कह रहे थे हैं कि साइंस जनता के लिए क्या करेगी, मेरे भाई जो कह रहे हैं, ठीक है, साइंस नहीं कर सकती, साइंस तो एक ख नहीं करें, साइंस ट्रहें करें जाता है, वो रहती है, आँस तरही हु झालन पर चार्सों रुपे कर दा देए, उनको अचुछे रिए यह जीनियर में चाहिए, यह रही पास करें नहीं है, यह जो हमारे देश पर टैलेट एक नहीं करते हैं, उस सी तरहे हैं कर एक हम को कभी नहीं इंकरेज करते थे ज्यादा बोलोगे तो बंद टीचर गुरू है औल दोस थिंग्स इन्वेंटिवनेस को हमने हमारी कभी रिवार्ड नहीं किया है लेकिन मुश्किल लिए है कि जो उभर रहा है उसकी पहचान कौन कर रहा है वो पहचान करके उसे आगे ले आन कर दो कर दो कि झाल दोन जखिस आगे वो पहचान कर दो कि कि उस्टाब कर दो कर दो उसका कर दो कि बंदा कर दो बंद इस अ. तो हम बात कर रहे हैं साइंस की और भारत का साइंस के शेत्र में एक ग्लोरियस टुडिशन भी रहा है लेकिन वो टुडिशन आखिर क्यों मिटता चला गया और आज इस्तिती ये क्यों हो गई है कि लोगों का रुजहान साइंस की तरफ कम देखने को मिल रहा है कम से कम ये तो जरूरी कहा जा सकता है कि जो युवा हैं उनका रुजहान कम देखने को मिल रहा है वजह क्या है और साइंस के साथ ये जो डिसकनिक्ट पैदा हो रहा है इसे कैसे दूर किया जा सकता है प्रधान मंत्री ने जो लक्ष रखा है 2020 तक दुनिया के पांच अगरड़ी देशों में भारत को शुमार करने का उस लक्ष को कैसे पूरा किया जा सकता है इस पर आज हम चर्चा कर रहे हैं और हमारे साथ यहां पर कई अलग-अलग इंस्ट्यूट में पढ़ने वाले चात्र चात्रा हैं मौजूद हैं आपसे सवाल करते हैं मैंक हमारे साथ है मैंक मेरा सवाल यह है कि ultimate decision in the government is taken by the economist तो क्यों 11 12 के वाद physics chemistry biology ही रह जाती है science कम मतलब क्यों ही उसमेक economics भी जोरा जाता है और क्यों ही commerce में economy में science भी जोरा जाए और क्यों ही lab-based research होता है उसको industry-based किया जिसका एक technological implementation हो और funding agency किसी private agency या industry उसको करें आपना चेक एंड बैलेंस भी करेंगे कि उसका lab जो फंडिंग किया उसका industry का फिल्ड में की application होगा I would answer this question you are absolutely correct मैंक यह होना चाहिए हम लोगों ने क्या बना दिया science को बिलकुल watertight compartment बना दिया अगर आपने अगर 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 तेद क्लास में आपने mathematics नहीं पढ़ा है तो आगे आप mathematics नहीं पढ़ सकते हैं biology नहीं पढ़ा है तो आगे नहीं पढ़ सकते हैं हमें जरुवत है संचोधन लाने की at the school level ऐसा system लाएं जहां a person can pick up any subject I want यह बूस्जरूरी I would like to disagree with one point कि एक था economic science नहीं है मेरे मुताबिक क्योंकि दो economist के खड़े कर दें तो परस पर विरोधी बात को कहेंगे आज तक कोई economist एक साल आगे की economy को predict नहीं कर पाया जब तक predictability नहीं है तब तक science नहीं है मैं मानता है दूसरी बात यह कहना चाहूंगा कि इंडस्ट्री जो पैसा देगी वो आपको research के लिए जो पैसा देगी उसकी अपने मकसद के लिए देगी अपनों मुनाफ़े के लिए देगी और science as public goods जिसने इन्होंने कहा कि Faraday से लेकर आज की बड़े-बड़े scientist है Higgs Boson से क्या फाइदा होने वाला है दुनिया को किसी को नहीं मालू शायद कोई भी फाइदा नहो तो प्रकिती का खोज अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज है और जिसके आधार पे knowledge जब बढ़ता है उससे technology कहा किस चीज़ से निकलती है कोई बता नहीं सकता लेकिन प्रभीर साहब दो बातें आपने कहीं एक तो यह कि खोजने दो अगर उसमें नुकसान भी होता है तो होने दो दूसरी बात मैं नुकसान की बात नहीं कहा ने नुकसान मतलब मेरे कहने का मतलब यह है कि जो targeted खोज हो रहे हैं वो बिलकुल गलत हैं जैसे माली जै अगर industry किसी किसी तरह की दवाई की खोज करना चाहता है या cancer से लड़ने की कोई दवाई ढूबना चाहती है और उसके लिए specific research कराना चाहती है मैं इस बात को कहूंगे कि technology की research होती है science की research होती है science और technology एक चीज नहीं है हसने साब से थोड़ा अलग रखना चाहूंगा बात है समाज के needs technology में translate होते technology की needs विज्ञान की खोज में बदलते हैं क्योंकि जब ही कोई नया चीज आप करना चाहेंगे technology में तो आपकी कथिन नेचर की problems आपको सामने आएगा as I said कि nature is the biggest inspirer तो आप से कहें कि भाई सिर्फ खोजना चाहता हूं जो पांड़ जी ने कहा मैं उससे भी थोड़ा अलग बात रखना चाहूंगा कि targets of water inquiry are also provided by society through technology and nature सब चीज में देख सकते हैं तो it is not कि science की application technology बनती है technology के application needs society में बदलती है it is a two-way process and both processes have to be understood अगला सवाल सर मेरा सवाल यह है कि जब हम सोचते हैं या किसे बात करते हैं बात करते हैं या कुछ भी करते हैं पढ़ाई लिखाई भी करते हैं तो वो सब अंग्रेजी में करते हैं लेकिन जब हम सोचते हैं तो वो अपने ही भासा में सोचते हैं अपनी मात भासा में सोचते हैं तरह से एविन्यूज नहीं हैं। लेकिन विज्यान का दुनिया भर में काम हो रहा है। विज्यान हो सकता है और अतनी नती हो सकती है जतनी वेस्ट में अंग्रेजी को ले करके हो रही है। बात यह है कि हमारे देश में अंग्रेजी के साथ जुड़ा हुआ जो एक कलोनियल माइंसेट है वो परिशान कर रहा है हमें। बात परिशान नहीं कर रही है कि हिंदी जबान में होनी चाहिए या अंग्रेजी में होनी चाहिए। अंग्रेजी को जबानों के ऊपर कहीं दरजा देना यहां प्राबलम है। और अगर आपको साइंस करनी है तो साइंस की जबान तो सीखनी ही पड़ेगी। चाहे वो अपनी भाशा में हो चाहे वो अंग्रेजी भाशा में हो चाहे फ्राइंसी भाशा में हो। अगर आपको फिजिक्स करनी है तो फिजिक्स की अपनी भाशा है। अगर आपको किमिस्ट्री करनी है तो किमिस्ट्री की अपनी भाषा है तो वो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी चाहे हिंदी में हो चाहे किसी और लैंगोज में हो। किमिस्ट्री को आपको है तोने खो है। पड़ें का बाकि दुनिया के किताबें पड़ने हैं तो वो ट्रैंजिशन हो सकती है सानी से अगला सवाल पूछी मेरा नाम है शजा और मैं एक इंटलेक्शल प्रॉपर्टी अटर्नी हूं दिली में मेरा सवाल है in light of the comment that why should India chase Nobel Prizes? अगर हम बात करें हैं about young minds being attracted into the scientific profession मेरा कहना है कि the science needs to be glamorized a little more. For instance, look at developed nations, look at the status of someone like Stephen Hawking or Sunita Williams and मेरा कहना ये है की role models such as Kalam or a few Nobel Prizes would just be very useful in that regard. Can I respond to that? Please. Well, you know, I really don't think so. I have had the great good fortune to meet some of the greatest physicists that ever were there. And none of them was inspired by the Nobel Prize. None of them ever wanted it in the early days. When they finally did some work, they did. They were inspired by nature which they saw, where they found something intriguing, they couldn't understand it. उसकी वज़े से वो उसमें गये थे. Nobel Prize से इंस्पार होने वाले या पदमपोर्शन से इंस्पार होने वाले रीली उपर नहीं जाएंगे जादा. Nobel Prize हमाहे मिले तो अची बात है, मैंने कि रची बात नहीं है. यह गल्फ इंप्रेशन है कि उससे लोग इंस्पार होते हैं. कई लोग होते हैं, लेकिन वो साइंटिस्स नहीं बनते हैं. वोई लोग साइंटिस्स बनते हैं, जो चीज पढ़ना चाहते हैं आप, उससे इंस्पार हो. रामान जिम को किस ने इंस्पार किया, कोई नोबेल प्रेशन ने नी किया. सीवे रामन को किस ने इंस्पार किया, नोबेल प्रेशन ने किया. कि हम कोई फिल्म स्टार नहीं है अब इस तरह से हमारे जिनों ने नोबल हासिल किया भारती है वेंगी रामा क्रिशन की बात कर रहा हूं है बार बार वो गुस्टा हो रहे थे लगतार मैं ये समझता हूं कि साइन्स इसलिए नहीं करता कोई कि उसको पैसे बहुत सारे मिलने जा रहे है उसको बहुत सारे आवार्ड्स मिलने जा रहे है ये important चीज़े हैं क्योंकि हम role models बना पाएं जैसा आप कह रही हैं उसके लिए ये important चीज़े हैं लेकिन इसके लिए कोई science करेगा ऐसा कोई प्रमान आज तक नहीं मिला है कि उसके लिए ज़रीज बात का है कि हम अपने ज़रेडेस हैं रिसर्चे के दिमाग में वो सवाल पैदा करें जिससे सारे दुनिया का विग्यान आज उनको मुखातिब है यह जो ऐसे सवाल है कि जो हमको परेशान कर देते हैं हमको समझने है कि दुनिया कैसे काम करती है को ग्लामराइज करके इससे आप बड़ा चीछ पैदा नहीं करते हैं जो जो सक्सेस्फुल हुए है दुनिया में किसी बीचीज में पैसा बनाने के लिए भी उसका और कोई मकसद था बाइप्रोडक्त था कि वो सक्सेस्फुल हुआ कि वह अगर अंदर आपकी खोज के लि अगला सवाल पूछे हमारी सोच बिलकुल यह है हमें बुनियादी तौर पर चेंज़ दाने होंगे सिर्फ उपर से रिसेर्च इंसिटूशन में और यूउनस्टी में इडुकेशन अवेर्नेस प्राहने से नहीं होगा अवेर्नेस साइंस इस नाट ओनली मेकिं अब मॉडल ऑफ वोल्कैनो या वि आपका बाल गिर गया उस बाल से बता रहे हैं कि इस बाल से आपकी पहचान मिल रही है इससे जागरुकता बढ़ रही है इस तरह का हमें एडुकेशन चाहिए इस तरह की अवेर्नेस चाहिए और यह कब आएगा छोटे लेवल पर इसके लिए हमें मेजर रिफॉर्म्स ला करना जाता हूं कि स्कूल के लेवल पर स्टूइंट रिसर्च करें यह जरूरी है अस्ट्रोड कोशिश किये स्कूल के विद्यार्थी अपने आप सब कुछ नहीं कर लेगा उसको इंस्पिरेशन चाहिए उसको बताने वाला चाहिए और उसे उसके अंदर खोज जगाने वाल लगता है इसलिए ऐसे बहुतेरे स्टूडेंट्स हैं जो छोड़के आगे बढ़ जाते हैं यह समझता हूं कि हमने बहुत सारे मुद्धे उठाए हैं और अगर उनको करने की हम कोशिश करें तो बुझे ऐसा लगता है कि यह एक अलग-अलग लेवल के ऊपर कमिट्मेंट होने की जरूरत है क्योंकि मुद्धे हम सब के सामने है हम शायद अब एक गूंटा और बात करें तो अपने को रेपीट करना शुरू कर देंगे हमें सब को मालुम है कि बेसिक एजूकेशन में बदलावाने की जरूरत है इंस्टिशूशनल लेवल पर बदलावाने की चाहिए एंवारिनमेंट बेटर होना चाहिए जेनरली जनता के बीच में जाग रुकता हो लेकिन जरूरत इस बात की है कि हम जब पॉलिसी डिसाइड गरें तो चाइना की तरह से कमिटमेंट लेकर के उसको इंप्लिमेंट भी करें और उसको करेक्टिब और अगला सवाल स्कूल लेवल जैसा अमित आब ने कहा और जो स्टडीज कह रही हैं शुरूआत के पिरिएड में जादा तर बच्चे साइन्टिस्ट बनना चाहते हैं क्योंके साइन्स की किताब में उन्हें बहुत अट्रैक्ट करती है और खास्तोर से जो जीवनिया हैं साइन्टिस्ट क कि उनकी वज़ा से दुनिया में बड़े-बड़े बदलाव आ गए तो अट्रैक्ट करती हैं जब वो जिंदगी से तक्राना शुरू करते हैं जब यह देखते हैं कि डॉक्टर जल्दी पैसे कमाना शुरू कर देता है मैनेजर जल्दी उसको प्रोमोशन मिल जाते हैं या इस में बड़ी पावर होती है पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट का वो बाश्या जैसा होता है तब उसका रुजहान साइंस की तरफ से फोकस करना चाहूंगा कि जब वो बच्चा देखता है कि मास्टर क्लास में तो विज्ञान की बात कर रहे हैं और बाहर हमको जाके अग्षिर गजिए डिस्ट्रिएपना के सब्सक्राइख में तरुजहान सब्सक्राइब करें तो जान्यूंद साइन या जे बच्चा है आज की तरी में टारीख में बहुत है है और इंस्ट्टिशन ने भी सेट्रफ गड़ी आपर काम किया है कर रहे हैं आर डिख बात ची सेटलाइट बनाना आज की तारीफ में बहुत ही इसे 되कनों में इसमें प्राइब को छूप हम काूशन काम किया सकता बताना चाहूं का कि दियासे कर चंद्रयाहन जाएगा तो चड़ बगगी के लिए हर साल मिटरेक रिपनारेखे सेब आपल से चलेकर ही से या हम जो ट्रडिशनल लॉंच है जो चैमिकल रॉकेट्स लॉंच करते हैं जो स्पेसलिफ्ट कैसे बनाई जाए इसकूपर काम हो रहा है तो इसमें हमारे स्कूल के लेवल पर स्टुएंट्स को इन्वाल करना पर जहां तक मानना है कि बहुत जो पढ़े लिखें जो जानते हो आईएस बन जाते हैं बहुत जो जहने आता है पर वो अन इंप्लॉइड रह जाते हैं तो उन अन इंप्लॉइड को सियंटिस्ट बनाने के तरफ क्योंने सरकार कुछ काम कर रही है जी बहुत अच्छा सवाल है प्रवीर साहब आपका जवाब देना साथ पर एक बहुत बुन्यादी चीज है कि साइंस पर जब जाएंगे नौकरी के शुरिटी नहीं है क्योंकि अब साइंटिस्ट बनेंगे कोई ज़रूरी नहीं है अब साइंस टीचर भी बन सकते हैं आप कॉलेज टीचर भी स्कूल टीचर भी बन सकते हैं तो हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी हाईरान्की है साइंटिस्ट बहुत बड़ी हस्ती है स्कूल टीचर नीचे के स्तर में है हम उसको इज़त नहीं देते और अगर आपकी सवाल पूछले सवाल जो आपका था कि इंस्पायर कौन करेगा टीचर अगर हम टीचर के स्कूल में इज़त नहीं करेंगे तो आपकी समाज के अंदर विज्यान की प्रतिष्ठा नहीं बन सकती पढ़ाई की प्रतिष्ठा नहीं मन सकती तब जो गोहर साब कह रहे हैं बिलकुल वही होगा कि जिसमें नावकरी मिलेगी उसमें एक स्थिरता है कि शुरिटी है कि मैं इंजिनियर बनुगा और मैं डॉक्टर बनुगा तो मैं पैसा तो अपना कबाल लूँगा ये एक परिसिती बन सकती है एक आखरी सवाल इस समय देश में या 21 सदी की तरफ जा रहा है भारत के सामने जो बड़ी चुनोतियां हैं वो हैं खाद्यान की हमारे सामने जो बड़ी चुनोतियां हैं वो क्लाइमिट चेंज को लेकर हैं या अपने समाज के विकास को लेकर है उसके वैग्यानिक चेतना बढ़ाने को लेकर है इन सब के लिए क्या किये जाने की जरूरत है विग्यान की तरफ से और विग्यानिकों की तरफ से मेरी सबसे जो तीनों आपने आइटेम्स अनिड़ आइटेम्स इसकी जरूरत है करने की लेकिन हमें डर इस बात का है कि हम फिर पीस मील लेवल पर छोटे लेवल पर छोटे पैमाने पर दो चार करोड़ पाँच करोड़ की प्रजेक्ट दे करके हम सोचेंगे कि एंड प्रड़क्ट महुँझाए ये अगर गलती करेंगे तो वी विल नौट बी अड्रेस अड्रेस इसकी वज़ा यही है इडेंटिफाइ प्राइटाइज क्रिटिकल प्रॉब्लेब्स पुट सफिशन फंड्स अप्सलूटी बिल टीम्स अक्रॉस तो सॉल्ट स्पेसिफिक प्रॉब्लेम्स ऑफ साइंस तब जाके आप डेलिवरी की 50% चांस होगी उससे भी कोई गारेंट साइंस को इन्वेस्टमेंट की तरह लेना हो साइंस ऐसा इन्वेस्टमेंट है जो कि अर्बों खर्बों को आपको आके वापस मिलेगा जी उसके मतलब हम यह कह सकते हैं कि साइंस में जितना इन्वेस्ट करना है करें चाहे वो हुमन रिसोर्स का इन्वेस्टमेंट हो चाह है वक्त का investment हो क्योंकि तुरंत कोई नतीजा निकलने की उमीद यहां पर नहीं है और असफलता से बिलकुल डरने की जरूरत नहीं है जब तक हम इस चीज को अपने अंदर नहीं समाहित करेंगे नहीं सोचेंगे तब तक शायद हम science के शेत्र में आगे नहीं बढ़ पाएंगे बहुत बहुत थैनिवाद इंडियन माइन इस बेस्ट माइन वेस्ट और इंडियन माइन नमस्कार करेंगेowe का हम शाओ करेंगे तक है फन्मस्कार